साई की बात। बच्चे, इस बार ना शून्य से शुरुआत करो मेरे बच्चे, इस बार शून्य से शुरुआत करो। ये मत सोचो कि तुम्हारे कई साल बर्बाद हो गए, आगे बढ़ने में तुम नहीं कर पाए, तुमने नहीं किया या जो भी है मेरे बच्चे, लेकिन आज से अभी से शुरुआत करो, वो भी शून्य से। तुम देखो आगे चलकर तुम्हारा भविष्य कितना सुनहरा और कितना अच्छा है। तुम प्रसन्न हो जाओगे मेरे बच्चे। जो तुमने अब तक नहीं किया ना, जो तुमने अपना समय व्यर्थ हो गया या किसी ने कर दिया या जिस वजह से तुम नहीं कर पाए, तुम्हें मौका नहीं मिल पाया ना, वो बात अलग थी। लेकिन अब वो मौका है, अब वो वक्त है, अब तुम्हें शुरू करना है। मत सोचो कुछ भी, मत सोचो किसी की, मत सोचो किसी दुनिया की, अब अपने लिए करो, काम करो, मेहनत करो, जी जान लगा दो। इतनी मेहनत करो ना, इतनी मेहनत कि बस तुम्हारे चेहरे पर निखार आ जाए, तुम्हारी किस्मत में निखार आ जाए। तुम किसी देवी देवता की आराधना इसलिए मत करो कि उन्हें तुम्हें सुनाना है कि परिणाम क्या होगा या उनसे सुनना है कि परिणाम क्या होगा। नहीं, तुम सब कुछ ना अपना काम पे लगाओ, मेहनत पर लगाओ, विश्वास रखो कि सब कुछ हो जाएगा और तुम जीत जाओगे। जो तुम सोते जागते परेशान होते हो ना कि तुम कैसे होगा क्या होगा, इतनी सुंदर तरीके से तुम जीतोगे ना, इतनी अच्छी तरक्की तुम्हारी होगी ना कि तुम सोच भी नहीं पाओगे। तुम जिस क्षेत्र में विजय पाना चाहते हो, जिस पढ़ाई में विजय पाना चाहते हो, जिस जगह तुम विजय पाना चाहते हो, जिस काम में विजय पाना चाहते हो, कुछ सीखने में विजय पाना चाहते हो, भाषा सीखनी है तुम्हें या फिर तुम्हें कुछ कला सीखनी है ना, तो उन सब का चिंतन करना शुरू कर दो, उन सब पर मेहनत करना शुरू कर दो, सब कुछ हो जाएगा। और लोगों को ना कुछ कहना करना, उन्हें समझाना बंद कर दो और अपना सारा सब कुछ, अपना ज्ञान, अपनी बुद्धि, अपना बल, अपनी हिम्मत, अपनी ताकत सब अपने काम पर लगाओ। और दुनिया से मत पूछने जाओ कि तुम सही कर रहे हो कि गलत कर रहे हो। किसी से तुम्हें कुछ नहीं पूछना, अपने दिल की सुननी है और जो तुम्हारा दिल कहेगा ना वही सही होगा। किसी से पूछने मत जाओ। तुम्हें इस बार कठोर परिश्रम करना है, फिर देखो तुम्हारी किस्मत कैसे बदलती है। तुम मुझे भाग्य विधाता कहते हो ना कि मैं भाग्य विधाता हूँ, लेकिन देखना तुम्हारे कर्म, तुम्हारी मेहनत, तुम्हारा जज्बा, तुम्हारा जुनून, तुम्हारी हिम्मत तुम्हें कहाँ से कहाँ लेके जाएगा। तुम देख लेना कि सारे दरवाजे मैंने तुम्हारे लिए खोल दिए हैं, सारे रास्ते तुम्हारे लिए खोल दिए हैं, बस तुम्हें चलना है और उन रास्तों पर तुम्हारी जीत निश्चित ही है। वो जीत लिख दी है मैंने तुम्हारे लिए, उस दरवाजे पर तुम्हारी जीत लिख दी है। तुम्हें बस उस दरवाजे तक पहुंचना है और उसे खोलना है। वो जीत तुम्हारी है मेरे बच्चे, सब कुछ तुम्हारा है। और सुनो, किसी वाद विवाद में मत पड़ना। अगर कोई तुम्हें वहां घसीटने की कोशिश भी करे ना जबरदस्ती, तो कभी मत जाना। बोल देना कि तुम्हारा कोई मतलब नहीं, कुछ नहीं, किसी की बातों में मत आना, क्योंकि जो ये बातें हैं ना मेरे बच्चे, ये कभी ख़त्म नहीं होंगी, ये बातें उलझती रहेंगी। तुम्हें इन सब में नहीं पड़ना, तुम्हें अपने काम करने हैं, तुम्हें खुद को बेहतर बनाना है।
और वास्तविकता यही है कि तुम बहुत अच्छे हो और बहुत मेहनती हो, तुम्हें कोई हरा नहीं सकता। अगर तुम अपने पे आ जाओ ना तो तुम्हें कोई नहीं हरा सकता। और ये वास्तविकता है मेरे बच्चे की अगर तुम जीत गए ना, आगे बढ़ गए ना, तो जो कुछ भी तुम पर लांछन लगाए गए हैं ना, जो भी उंगलियां तुम पर उठाई गई हैं ना, उन सबसे तुम आज़ाद हो जाओगे। जिन चीज़ों को लेकर तुम परेशान होते हो ना आज कि कल उसने मुझ पर ये इल्ज़ाम लगाया था, उसने मुझे ये कहा था, उसने मेरी बेइज्जती की थी, उसने मेरा अपमान किया था, तो देखना सब कुछ तुम हटा दोगे अपनी ज़िंदगी से, अपनी किस्मत से। वो सब गलतियां, सब चीज़ें हट जाएंगी और कोई भी इंसान ऐसा नहीं होगा कि जो तुम्हारी कमियां गिनाएगा, बल्कि सब तुम्हारी तारीफ़ करेंगे। तुम जानते हो कि तुम मेहनती बहुत हो, तुम जो चाहो वो पा सकते हो, बस तुम ना अंदर से टूट गए हो, बिखर गए हो बस, और कुछ भी नहीं है। लेकिन दोबारा से अपने आप को खड़ा करो। मत सोचो इस बार कि परिवार वाले क्या कहेंगे, मत सोचो इस बार कि दुनिया क्या कहेगी। तुम अच्छा करोगे और अच्छा ही होगा तुम्हारे साथ। तुम जो भी करोगे सबका कल्याण ही होगा। तुम जानते हो तुम्हारे माध्यम से ना बहुत लोग हैं जिनका कल्याण होने वाला है मेरे बच्चे, बहुत लोगों का कल्याण होगा। और कहाँ जाना है कहाँ नहीं जाना ना, किसी से मत पूछो, किसी से मत कहो, सिर्फ मुझसे पूछो। मैं तुम्हें जवाब दूंगा कि तुम्हें कहाँ रहना है कहाँ नहीं रहना, क्या सवाल करने हैं क्या सवाल नहीं करने ना, ये मैं तुम्हें बताऊंगा। ये जीत तुम्हारी है और निश्चित ही है। इस बात को अपने दिमाग में बिठा लो, मेरी बात को समझ रहे हो ना? हिम्मत रखो, सब कुछ होगा। और ये मत सोचो कि आगे चलकर तुम खूबसूरत दिखोगे नहीं दिखोगे, कैसे दिखोगे ना, ये मत सोचो। तुम खूबसूरत हो मेरे बच्चे, तुम बहुत सुंदर हो, लेकिन बस अपनी मर्यादा में रहकर काम करना। अपने संस्कारों को ना कभी मत भूलना, कभी नहीं। अपने संस्कारों को लेकर अगर आगे बढ़ोगे ना तो हमेशा विजय पाओगे तुम। जीत आगे बढ़नी है तुम्हें, आगे बढ़ना है तुम्हें, जीत तुम्हारी है। और जीत ना कभी किसी का बदला लेने के लिए मत करना कि तुम्हारे मन में ये बात हो कि किसी का तुम्हें बदला लेना है, नहीं, बल्कि जीत तुम्हें इसलिए चाहिए कि जो लोग लाचार हैं ना, जिन तक जो चीज़ें पहुंच नहीं पाती ना, उनका तुम्हें सहारा बनना है, उन तक तुम्हें वो चीज़ें पहुंचानी है, उनका अच्छा करना है और बहुत बहुत अच्छा करना है। अपनी सोच से, अपनी खुशी से और अपने शरीर से भी और अपने मानसिक चीज़ों से भी तुम्हें सबका बहुत बहुत अच्छा करना है। दूसरों के चेहरे पर तुम्हें खुशी लेकर आनी है और खुद भी खुश होना है। जब तुम किसी का अच्छा करोगे ना तो तुम्हारे मन में ना अंदर से खुद ही खुशी आएगी, तुम अंदर से खुद ही मुस्कुराओगे, अंदर से तुम्हारे नूर आएगा, खूबसूरती आएगी। जब तुम किसी का अच्छा करते हो ना तो अंदर से ही निखार आता है, खुशी का निखार, प्यार का निखार, मेरी भक्ति का निखार अपने आप आएगा तुम्हारे अंदर। तुम्हें अपने ऊपर गर्व महसूस होगा, तुम्हें ना आत्मविश्वास तुम्हारा वापस आएगा, तुम्हारा खोया हुआ आत्मविश्वास, तुम्हारी इज्जत, तुम्हारा प्यार, सब कुछ वापस आएगा।
और जिससे तुम मांगते हो ना, मांगना बंद कर दो। सबसे मांगना बंद कर दो, अगर मांगना है तो मुझसे मांगो। और वैसे भी अपने पास ढूंढना शुरू करो, अपने पास खोजना शुरू करो। जो चीज़ें तुम लोगों से मांगते हो ना, वही चीज़ें तुम्हारे पास में भी मिल जाएँगी तुम्हें। तुम्हें कहीं भागने की, कहीं मांगने की कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हें। तुम सिर्फ और सिर्फ मेरा नाम जाप करो और तुम्हें सब मिल जाएगा। मेहनत करो और तुम्हें आगे बढ़ना जो है ना, तरक्की जो करनी है ना, इसलिए नहीं करनी कि तुम्हें दूसरों का दिखाना है कि तुम कितना आगे हो, लेकिन बस हाँ, कुछ लोगों के अंदर इतना अहंकार है ना कि उनकी तरह कोई बन नहीं सकता, उनके ओहदे पर कोई जा नहीं सकता, उनसे आगे कोई बन नहीं सकता, वो सबसे बेहतर है। और तुम्हें वो करके दिखाना है, उनसे भी बेहतर तुम्हें करके दिखाना है। ये वास्तविकता उन तक पहुंचानी है, ये सच्चाई उन तक पहुंचानी है कि तुम भी बहुत आगे हो। उन्हें नीचा दिखाने के लिए नहीं, सिर्फ सत्य का ज्ञान कराने के लिए कि तुम भी बहुत आगे हो, तुम भी बहुत काबिल हो और तुम कोई बदला लेने नहीं आए हो, तुम सिर्फ सत्य का ज्ञान कराने आए हो। तुम्हारे अंदर ना अहंकार है और ना कभी होगा मेरे बच्चे, और ना मैं कभी आने दूंगा। मेरे आशीर्वाद से ना तुम्हारा ये सफ़र बहुत खूबसूरत होने वाला है। बस मेहनत करना, तुम जितनी मेहनत करोगे ना उतना तुम्हें सब कुछ मिल जाएगा। लेकिन एक चीज़ और मेरे बच्चे, मेहनत के साथ साथ तुम्हें अपने शरीर का, अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना होगा, अपने खाने पीने का भी ध्यान रखना होगा, क्योंकि जितनी मेहनत करोगे ना उतना तुम्हारा स्वास्थ्य भी ठीक रहना चाहिए ना। तो अगर कहीं भी कमी हो ना तो मेरी उदी लेना, उदी तुम्हारी सारी कमियों को पूरा करेगी, तुम देखना। उदी लेने से ना तुम्हारे शरीर की सारी कमियां दूर होंगी। और इसके अलावा ध्यान करना, मेरा व्यायाम करना, अच्छी चीज़ें करना, अपने शरीर की हिफाजत करो, अपने आप की हिफाजत करो और ऐसे करते करते ना तुम अपनी मंजिल तक पहुंच जाओगे बहुत सुंदर तरीके से। कई लोगों की जो सोच छोटी है ना मेरे बच्चे, तुच्छ सोच है, बहुत छोटी सोच है ना, तो उनकी बातों में कभी मत आना। वो बार बार तुम्हें उस तरफ लाने की कोशिश करते हैं कि तुम्हारा ध्यान भटक जाए तुम्हारी मेहनत से, तुम्हारे काम से। तो उन लोगों की बेकार की बातों में ना आकर्षित होने की कोई ज़रूरत नहीं, तुम्हें चुप रहना है, उनसे बहस ही नहीं करनी, उनसे ना ही कोई बात करनी है, क्योंकि तुम्हारा एक एक पल जो है ना वो बर्बाद होता है। एक एक पल जो बीत रहा है ना वो सब गुजर रहा है मेरे बच्चे। तुम्हारा जो सफ़र है ना उसमें कोई कमी नहीं आनी चाहिए। और हर साल जो तुम आगे बढ़ रहे हो ना, एक एक साल कर कर तुम्हारी उम्र कम हो रही है, तुम ना एक समाप्ति की तरफ आ रहे हो। इस चीज़ को ध्यान रखते हुए अपना समय कभी बर्बाद मत करना, कभी किसी के लिए भी। हमेशा आगे की तरफ बढ़ना, किसी पर भी तुम्हें ध्यान नहीं देना है, सिर्फ अपने ऊपर ध्यान देना है। अपना आत्मविश्वास तुम्हें बढ़ाना है। जो भी परेशानियां हैं ना वो सब खत्म हो जाएंगी। और जब तुम इस दुनिया से जाओगे ना तो कुछ ऐसा करके जाना कि अपने आत्मा को खुश कर सको, प्रसन्न कर सको कि तुमने अच्छा किया।
और अकेले नहीं हो तुम। और ये कभी मत सोचना कि तुमने मेहनत नहीं की, बाद में पछताओ। ऐसा तुम्हें पछताना नहीं है, तुम अकेले नहीं हो। दोबारा से शुरुआत करो, होगा। जिन लोगों के साथ तुम उठते बैठते हो, तुम्हारे मित्र हैं, कौन तुमसे कितना आगे निकल गया और कौन तुमसे कितना पीछे छूट गया, ये सोचना छोड़ो और खुद के लिए आगे बढ़ो। तुम्हें अपने लिए करना है और आगे से आगे बढ़ना है, बिना अपना समय बर्बाद किए। और शुरुआत करो, मैं हूँ तुम्हारे साथ। खुश रहो। आज का रात्रि साई संदेश समाप्त हुआ।